जो ब्रत है वो कितने का है उसकी तरजा कितनी है एक काई सेंटीमीटर देखिए लुए हाप रहे किन तो यहां से लेकर यहां तक की दूरी कितनी है एक काई सेंटीमीटर ठीक है अब चाप की लंबाई बताना है चली पहले देखिए हम चित्र बना लेते हैं यहां से लेकर यहां तक की दूरी एक काई सेंटीमीटर तो यहां से लेकर यहां तक की दूरी कितनी होगी एक काई सेंटीमीटर ठीक है अब उन्होंने कहा है जो ए बी सी है चूंकि एक चाप कें यहां पर्कार लखें यहां परकार किसो ही लगे और पैंसरे हां से लेकर यहां तक बना तया चाप ऐसी लगा धिन सा तो यहां से लेकर यहां तक का चाप लगाया नाम दे देजी इसे यह यह चाप लगा दिया अब यह चाप लगा दिया अब अब जो चाप ABC है वह बृत की केंद्र ओपर कितनी अंस का कौन बना रहा है और उननों कहा है इसका चिपित पर बता तक कि बतानिये तक के प्युकु यह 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 नद भृत की पैड़ी कितनी होती चौकě। UMिए है उसका कितने महिस्सा कर ना है तो 350 का कितना किया शॉसाथ ön सब्सक्रेद मेश्य मेरा दिन वी तूपाइ आर मेरे टीळाब डिन कोते चेज़े लिए जितने या आंज का इरक आ दो को बढों केर्फ करता हुट कहना तो हम तो इसे आप कर लेना पाइ कमान 22 बटे साथ आर कमान कितना लग दोगे एक कई सेंटी मीटर थीटा की जगा पी कितना लग दोगे तरजा खांड कोन सा ओगा दर जगा देखें चाप यहां पर कौन सा ओगा चाप होगा ABC चाप अव सब्सक्राइब अब पूरा जैसा केक कर टुक्रा होता है ओ ए वी कि हम करते हैं कि यहाँ ओ वी इद्रगा शाथ आण तो विरत्त का च्षेत्रफाल तो विरत्त का च्षेत्रफाल कितना होता है अब क्या ग्याद करना है को संगत जीवा द्वारा बनाए गए विरत खंड का थे त्रफाल की जीवा कौण से संगत जीवा संगत मतलब इसकी भजाए से जीवा बॉन रही है तो ठीच सथी एक A और C, A एसे लेकर C धाना रहा है में तुह क्रकिंदती क्षाज कि अन्यों सब्सक्राइब देखिए कर यह उत्या स्वित करड दो और कहीं पर भी खंड कर दो तो क्या हो जाएंगे व्रत का ही खंड होगा कि नहीं एक छोटा होगा एक बड़ा तो देखिए ए और सी इतने वाला जो खंड है इसका हमें छेतफल बताना संज्मियारा कुछ सबाद ब्रत का खंड एक लगुवरत खंड हो जाएगा एक दिर्ग भावाण जाए लागुवरत खंड छूटा वाला düşpant चली देखिए तो लागुवरत खंड का चेत खंड का निकालने के विए क्या निकालना पड़ेगा तरचयाखंड के छेत खंड में से तो भूप घंट हाटा ना पड़ेगा हारेवा सन्जे क्या खंडन पाडगा हमें यह निकालने के लिए कौन सार लगू विरत्ट खंड न कालने के लिए हमें क्या पाफ़ेगा तिरजक्थ फक्ति न मैंतल्य पूरा उस्च्वwalk के चेथफल में से हमें क्या घटा से मगड़ा त्रभूज का चहतों जिससे हमें क्या पराफ्त होगा ये लागू थ्याध लुफ परदी अहें चाहब हम लेंगे त्रज्ज्य उसमें प्य ऊपराफ्त होगा तो त्रज्याखन का छेथफल यहां से हम निकाल ले हैं और आप हम निकालना है तुरभुज का छेथफल अब यहां यह ना बियांस का तुबना नहीं रहा है कि एक आधार एक उचाही होगी है तो इसके तुरभुज शुत्र क्या होगा आधार तो फेसी की दुरी यह होगी होगी हों कि यहां होगी यहां यहां कितना हो यहां से एक हमें हो और रचना करने पड़ेगी, लम डाल के, जिसे हमने नाम ले दिया, D, तो हमारी जो लमाई होगी, वो क्या होगी, लमाई क्या होगी, O से लेकर D, अब इनने निकालने के लिए हम क्या करेंगे, तो सुत्र कप्यों करेंगे, देखिए, जिसे क्या आपको A से लेकर C तक की दूरी है, यहे ना, और आप ऐसे भी निकाल चाना होगी, यह यह लमाई होगी, जैसे पिछले सवाल नहीं कर सकते हो, क्योंकि वहाँ क्या था, नभी अंस बन ला था वहां किया समकॉण बना रहा था बना रहा था जो इस तरफ तो उससे उससे नेकाल लेंगे एक से बलत चो क्या है चेलिए पर को शाया हूद ह scam अधर हम सावाल लेकर को लिए सकद्रि देख हória है यहां पर क्या है यहां पर गितने का सुोय तो जहां होता है वो आधार मनना जाता है, जहां पर क्या होता है, तो इसे हम घुमा लेंगे, यहां पर D, यहां पर O, ठीक है, O से लेकर D क्या हो गया, आधार, O से लेकर D, क्या हो गया, आधार, और A से लेकर D, और देखिए, इसका देखिए, कितना दी है, यह A से लेकर O, एसे लेकर और कित्री निये है, 21, और क्या हमें ये दी है, और ये, ये भी निये है, अब हम कैसे निकाले है, कौन कितने का बनदा है, 30ंस का, हमारे पास क्या है, current है, और हमें क्या निकालना है, लंब निकालना, लंब बटे करण, किसमे होता है, साइन में, हम साइन तीस का ही क्यों लगाएं, क्योंकि देखिए, लंब और करण, किसमे होता है, साइन में होता है, हमारे पास करण तो है, हमें क्या निकालना है, लंब निकालना है, यदि आरहर निकालना होता है, तो हम क्यो कि हमारे पास काल तो रियाए लेकिन में मैं क्या निकाल रा राएं लंब जो कि किसमों होता है स्ट तो dietis का सुठर लगांगे sign3 लेंगे लंब बते काल कतना है एत से लेकर डी रेकर दी टना है संध BC's संधीस कमान कितना होता है एक पर रोर दू कितना होता है कितना और 45 हिमा संधीस का इंग वाटे दो एक बटे दो AD 10.5 ठीक है A से लेका D तक कमान कितना घया 10.5 और D से लेका C कितना घया 10.5 दनों को जोड़ते को कितना हो जाएगा 11 हो जाएगा 11 हो जाएगा 11 हो जाएगा हम क्या करें वो एक ज सी आ रही है इसका इस तरज्जा से कोई लेना देना नहीं है कि वो एक आईसा आ रही तो उससे कुछ मिल दोल होता है ऐसा कुछ नहीं वो आ रही तो हम क्या करने है वो संयोग बस आ रही है चले देखी तो AD वरावल कितना आया दस दस अला पांच AD आ गया हमारे पास इससे हम आधार निकाल लेंगे अब हमें निकालना है O और D क्या निकालना है O और D तो देखी आधार हो गया हमारे पास करन हो गया लंब निकाल लेंगे लंब का सुत्र क्या होता है लंब निकालो चाहिए आधार चलो मान लो हमने इससे आधार माना ठीक है बैसे तो हमारा आधार इस किनियम के अमसार आधार ये होगा कुंसा अबर ये हमारे पास अभी क्या मिला AD AD कितना है 10.5 ठीक है और ये कर्ण हमारे पास कितना है हमें क्या निकाला है OD चाहे आधार माल लो इसे चाहे लम माल लो कुछ फरकनी पड़ेगा कुछ भी फरकनी पड़ेगा चाहे OD को आधार माल लो चाहे AD को लो माल लो क्योंकि यदि हमें लम कमान निकालना पड़ता है तब करण में से घटा आते हैं और आधार कमान निकालना पड़ता है तो करण में यहां आठीज यहां नोगा अधर दूसरी की होनों क्योंड? क्यों आधर वियुक्र होता है कि नहींट? क्यों इस जुला आधर na ओमक आधर कार्णी कुलत तो आधर कितना है? वी एर माझी कॉद है , दो ये दो क्यों ऺो आधर कामन लुटर्ण? क्ती उलकती हमान? किस कमान, O से लेकर D तब कमान, ठीक है, देखिए हमें क्या क्या मन प्रात हो गया, A से लेकर D, और हमें क्या, O से लेकर D, तो आगर A से लेकर C वराबर क्या ऐगा, A से लेकर C, किसा आएगा, हमारे लिए आएगा, A से लेकर D, का दो गुना, यही आएगा, तो देखिए, 10.5 गुना दो तो कितना आधार और ओडी हो गई ओडी बराबर कितना है एक आइस बड़ी रूट पीन बटे दो हमारे पास क्या ओडी हो गया चले देखिए तो पिरफुच का छित फल कितना होता है एक बटे दो आधार को नहीं है चले दीखिए कि तेले भूज कौन सा ए सी ए सी का छित्रफल एक बटे दो अधार अधार कितना है ए सी कमान कितना है एकएस बटे दो चले दो देखिए कितना हाज़ागा बटी में तो आज आएगा चार पिपर बुछ का ए ओ सी का छित फल आ गया ठीक है अब इसी मिटा दें और हम करेंगे उसे हल ठीक है जो हमने चित्र बनाया है इस बताएब चले देखिए तो हमें क्या निकालना है ब्रत खंड प्रकंड कौन सार अबीची डियरत खंड का छित फ्ल क्या हैगा त्रजाखंड का छित फल माइनस पिर्भुज का चेट फल त्रजाखंड का छित फल इस उत्र से निकाल लेंगे है कि गे गुल्ट तरजया खंद का चैतरफाल तो देखिए इसमें डिखह लेड़ेंग्ध मैं दोसो एकतेस कितना दोसो एकतेश कॉँछंसा लगयू यह क्या ब्रत्रफाल गव्रत्रफाल का चैतरफाल लगयू प्रत्रफाल कौन सा ए बीसी का छेत्फल कितना आएगा तो देखे तरज्जा खंड का छेत्फल माइनस तरभुज का छेत्फल लिखे देने डायोग ठीक है तरज्जा खंड का छेत्फल माइनस तरभुज का छेत्फल अब आपको पता ही है कौन सा तरज्जा खंड कौन सा तरभुज तरफुच का छित फर्ड क्यों असरे है एसा ही आ जाती है चले तरफुच का छित फर्ड कितना है 110.25 गोड़े ए सरुई रूड ने 3 110.25 रूड 3 इस घाटा देना जो भी आजा है वह आप का अंसल होगा तो देखिए रूट 3 कमान कितना होता है रूट 3 कमान दसमलो में एक दसमलो साथ तीन कितना होता है तो 2301 माइनस 110.25 गोड़े एक दसमलो साथ तीन कि अब इसे अल करो है खिए कि एधार देख लो सब्हाब सब्सक्रांट पहला कुस्त्र से निकाल लेना दूसरा कश्यंघा इस तूत्र से निकाला थीसा पूंच आता जो लगू व्रत खंद है उसका चितपल पूरे त्रजा खंड के कि यह स्थ्वुचा बांग थे पफर दून्न जाएगा है साइन 4 सट कि मान सेयरी और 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 ön डिक्मराइन ऑडर णिकल सएयरे झाला यहां तो सब्ड़ान उससे कमान नेकलनाइगा जीनल जाना है कशस्थ उस्थ मान निखाला खुर्ठीश का मुजिप्ल में लगा दिया एक बटे दो आधार गुने हुचाई ओडी कमान एकाइस रूटीन और एसी कमान कितना आया इनका सुल्प करने पर इतना आया तुरूज का सित्पल कितना है एक सोदस्ट दसम लग पच्छेश रूटीन तो संगत लगुब और दिख व्रत खंडों का सित्पल बताना है इसे कर लेना बसम में में बताए दे रहें करना क्या है चाटमा कुश्चन नमब चाटमा चली देखिए क्या कह रहा है वो कि हमाले पास जो तरज़ा है कितने सें इंटी मेटर वाली यह 15 मोड़ा इक व्रत है जिसकी तरज़ा कितनी है 15 सें इंटी मेटर के ने इसमें उन्होंने कहा है संगत lead प्रक्र को नीडोड गवरत्खंड फटल चेस्थ फल खतना तर्व अने कंग chicos करना है में अच्छा घाटा भूखण करें चेट खतना ही सापहिए इतना प्रीक अजे कि निकालेंगे जैसा आभी तक निकालते हैं कैसे निकालेंगे यहां से लेकिर यहां तक की दूरी ग्यात करों जगत करों तो हम क्या करेंगे चलो हम बता है देए थूड़ा भूत क्या है उन्होंने दुखोषा चाहिए पाई बराबर तीन दसन लो चुगदा और बाला एक सुना साथ तीन अप्रियों करना है चले देखिए तो हम क्या करेंगे इसे नाम देदेंगे कुछ ए बी ठीक है और ये सी और यहां से लेका यहां तक का डी हमें क्या करना है ए बी सी ए बी सी क्या है लगू विरत खंड का छेतर फाल कौन सा लगू विरत खंड का चेतर पल कैसे आएगा पूरा तरज्जा खंड बताया था नहीं चितर से तरज्जा खंड कौन सा तरजा, खंड, कौन सा, O, A, C, B, O काहिदे से तो सिर्फ B तक लिखा जाता है हम लेकर आपको संजमा है इसलिए बात में हो लगा रहा है इसके छित फल में से, का छित फल, माइनस, माइनस किसका छित फल, तिरभुज, A, O, B तिरभुज, A, O, B, का छित फल इससे क्या जाएगा, आपका तुरिज जखंड आजाएगा, A, C, B संजमा रहा है, अब कैसे निकालेंगे तिरभुज का छित फल, तो आपको धियान जाएना चाहिए हम क्या निकालेंगे, OD, और क्या निकालेंगे, AD, AD का दो गुना का देंगे, तो क्या जाएगा, A, B आजाएगा, तो यह हो जाएगा, A, B हो जाएगा, आधार, और ओडी हो जाएगी जाए होता हुटा ना तो पर एक बटे दो आधार गुझाई के अंदर पर देखो कितने का बना रहा है साथ का तो एक बार लगा देना साइन साथ ते साइन तीज और एक बार कॉस्ट थीज ठीट है जहां पर कॉन बंदा वो उसके लिए क्या होगा आध इसका और कॉस्ट इसका जिससे के आपको एडी और ओडी आ जाएंगे ओडी तो हो जाएगा लेकर जब एडी आएगा तो एडी का दोखना का देना तो एडी एक बाटे दो आधार गुझाई संज में आ रहा है चली देगे आप हमें निकाला दीर ब्रत खंड का चित फल द करी कर कि आप वे एडी का आ सा देखंड का चैत्र फल चली यहाँ पर देखी देर फ्रत खंड काचित फल कोऊ जाएगे आइगे इस ब्रत खंड का चैत फल आप एडी इस ब्रत खंड का यहाँ तो वरत का छेथ फल छेथ फल जा फाल मांड में अज लगू वरत खंड का छेथ फल फल गटा दो क्या देगा देगों सब्सक्राइब चली देखिए कुछ नमर्स सात्मा क्या कह रहा है बारा सेंटी मेटर तरज्जा वाले एक विरत की कोई जीवा किंदर पाइक सबीस का कौन अंतृत करता है संगत विरत खंड का चित पल ग्याद करना है तो देखिए कुछ नहीं है जैसा मनें पांच मां कुस् मैं वही है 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 एक साइट साथ हंस का कौन बंजाएगा बान जाएगा है तुम अबम को सांत्मा क्या कह रहा है टेखिये कटनी है है बारा सिंटिमीटर ठीक है क्या करना है बहुंड जीबा वन रही है इसकी बजयाओं सब्सक्राइब एक सबीस वाणिया तो कि तरजयाखंड शेटफल लिए उसमें क्या करेंगे साथ हंस का इस तरफ साथ हंस का इस तरफ जहां कौन बनता है वो क्या हो जाएगा आधार तो यह आधार यह क्या हो जागी हो एंक यहां पर हम क्या ख olduğ हैं बें अग्त को दोनों होगे तो यह आधार इस अपर दो गनां का दिना आधार अध़ कुस्चन क्या है कि पहले इसे मिटा दे आठ मा कुस्चन देखिए देगाई आक्ति में पंदरा सेंटी मीटर बुजावाले एक बर्गा का घास की मेदान में एक कौने में पर लगे खूंटे से एक घोडे को पांच मीटर लंबी रसी से बांग देते हैं तब पहले तो उसका अच्छे तफ़ल बताईए जहां तक घोडा घास चर सकता है तो कहां तक चर सकता है पांच संटी मीटर लंबी तक लंबाई तक चर सकता है तो तो जो घोडा घास चरेगा तो क्या एक चाप लगाएगा क्या लगाएगा कौनसा कशन है आठमा मालो गोड़ा इस कोने में मला है ठीक है तो अधिक्तम इस साइड तक जा पाएगा और अधिक्तम इस साइड तक जा पाएगा बरग है वो बरगाकार बरगाकार है ना तो हम अधिक्तम सीमा बता रहे हैं माल लो यहाँ पर बरग खतम है ठीक है, यहां पे खतम है, अधिक तमसीमा बता रहे हैं, अधिक तमसीमा क्या, ऐसे रहेगी कि नहीं, चलो आपको वह ऐसे चित्र बना कि बता रहे हैं, आप भी महान है, मालो यहां पे एक खुंटा, अधिक तम मालो यहां तक जा पाएगा, अधिक तम यहां पे कहा है, यहा कुछ और बताया है कि इसमें पूजा कैसी है कोई दिया है कि इसमें नहीं नहीं दिया ना आप देखें को तिया है जड़ा देखिए आप जैसे कि मान लो यहां से लेकर यहां तक की दूरी कितनी है है यहां से लेकर यहां तक की दूरी पंदर अइए ठिक है यहां तक हो रहा है और इसका पांश में दूरुं यहां तक हो रहा कुछ संज में आ रहा है तुन्होंने पूचा है मेलान के उस भाग का छित्फल बताईए जहां तक गोड़ा घस चर सकता है तो यहां तक का चर सकता है चर सकता की नहीं तो इसके अंसाथ त्रिजाखंड का छित्फल क्या होगा बस देखिए कि अ कि मेंदान का छित्फल गोड़ी दुए को दो घड़ा है मेंदान की ठीफल ड्रद की अगओ अजकी अए भुचिए रिकार यहां तक पांच मांच यहां से लिकार यहां तक है नियुत पूरा के तरह पंदा तरह को देखें असे मिधन बाझत पार कोंगा गोला के वर ओप करेगा चले दिखिये शोट्र भाई आरे स्कॉर बुने ठीटा वर्टी यही ना कारी कारी पहन से कर लें नहीं लगांगे चली देखिए गोड़ा कितनी छित फेल तक घास चर सकेगा क्योंकि सेंटी मीटर की थोड़ी ना रसी बांदेंगे चली देखिए अब उन्होंने दूसरा कुस्टन पूचा है यदी रसी की लंबाई कितनी कर दें दस मीटर कर दें पांच मीटर लंबी रसी को क्या दस मीटर कर दें तब छेत फल कितना होगा कुछ नहीं यह सूत्र लगा देंगे पांच की जगाए पर क्या रख देंगे दस रख देंगे दस गोड़ने दस कितना हो जाएगा सो देखिए जब आर बर आर कितना हो दस अट- 10 तरद संबला 5 है अ मालो यहां तक है सकत्म हो गयी है अब फोड़े को कातप यहां थाकि कि घ्र जरनी है यां कि की निज दास है त्ब तरफ जिए खंड के लिए जम चले देखिए त्ब जिंद निए तिर जित फल कितना आया निज अज रशी कितनी है चाइख मीटर की जब चेत फाल कितना आया या दसमलों पांच वर्ग मीटर क्यों कितना आया